Hey guys, welcome back to my YouTube channel in the Glam Girl Ross इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि बर्फ हमारे स्कीन के लिए कितना effective and helpful होता है साथ ही मैं आपको बताऊंगी कि open pores close करना क्यों important होता है और अगर pores open रहे गए तो इससे कितनी स्कीन problems हो सकती है So guys, इसके लिए वीडियो को end तक देखिएगा, वीडियो बहुत छोटा है और पसंद आए तो like share कीजिए और हाँ वीडियो के बारे में आपका जो भी अपनियन ये question है तो comment box में जरूर पोचे सबसे पहले मैं बता दूँ कि मैंने coffee facial किया है और उसके पहले मैंने अपने चेरे पर भाप लिया है जिससे skin के pores open हो गए है या फिर कितने लोगों का ऐसे ही open pores रहता है So guys, कारण जो भी हो आपको अपना pores close करने के लिए ice cubes का use करना चाहिए इससे आपके skin के सारे pores अच्छे से close हो जाएंगे जिससे आपके skin में dust गुसने का chance कम रहता है और आपके skin में problem होने के भी chances कम हो जाते हैं Guys, ice cubes का तो सबसे बड़ा फाइदा open pores को close करना है बट इसके साथ ही इसके और भी बहुत सारे benefits हैं Guys, ice cubes skin पर रगड़ने या 5 मिनट तक massage करने से आपके skin को एक अच्छा shape मेरता है और बढ़ते उमर में जूरिया नहीं पड़ती थी Ice cubes से face पर massage करने से चेहरे का blood circulation बढ़ता है जिससे आपके skin naturally glow करती है Fine lines नहीं होते और चेहरा tight बनी रहती है और हाँ guys, यह और भी ज़्यादा best तब होगा जब आपने अपने face पर facial करा हो Facial करने के बाद अगर आप अपने skin पर वर्फ रगड़ते हैं तो आपको उसका दूगना benefits देखने को मिलेगा और हाँ guys, इसके बाद आप कुछ face पर लगाना चाहते हैं तो आप normally toner या moisturizer लगा सकते हैं So guys, hope you यह वीडियो आपके लिए helpful and informative रही होगी मिलेंगे अगली वीडियो में कुछ नए beauty and skin से related interesting tips के साथ तब तक के लिए bye bye and take care